कोलकाता ट्राम्स अश्टिंग गान्स कोलकाता की गलियों में ये एक चीज है जो हमारे साथ चलती है कदम से कदम मिलाके हमारी ही रफतार से कोलकाता ट्राम्स इन में 6 रुपए में आप पूरा कोलकाता घूम सकते हो आज के जमाने में सर्प्राइजिंग है ना बट सच है वेलकम टू चर्चा जारी है और आज हम बात करेंगे एशिया के लॉंगेस्ट ट्राम लाइन के बारे में हाँ वही कोलकाता ट्राम्स जिसके बारे में अभी काफी डिसकुशन चल रहे हैं पर क्या ये हेरिटेज सही में हाथ से जाने वाली हैं चल ये देखते हैं वेस्ट बेंगॉल के ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर्स निहाशी शौक्रबॉर्ती ने कहा है कि कोलकाता को अब एक वास्टर मोड अफ ट्रांसपोर्टेशन की जरूरत है और ट्रांस की स्लो स्पीड की वज़े से काफी ट्राफिक कंजेशन हो रहे हैं उन्होंने ये भी बताया कि कोलकाता में ज्यादा दर ट्रांप रूट्स अब शट्डाउन किये जा रहे हैं पस जॉय राइड्स के लिए इस प्लैनेट से लेके मैदान तक का एक हरिटेज लाइन चालू रहेगा और इसकी सबसे बड़ी वज़ा है कोलकाता में ट्रांस की वज़े से होने वाले ट्राफिक कंजेशन और पीक आवर्स में भयानक डिलेज कोलकाता की सडकों पे पहली बार हॉर्स टॉन ट्रांस ने 24 फेब्रॉरी 1873 में कदम रखा था यह ट्रांक कर्स इंगलेंड से इंपोर्ट की गई थी और आपको पता है कोलकाता ट्रांवे कंपनी यह कलकाता के रिच हेरिटेज को सिगनिफाई करती है वह पहला सफर था श्यालदर से अर्मेनियम घाट तक का उसके बाद यह ट्रांस कलकाता शहर की जान बन गई CTC का ट्रांव नेटवर्क कोलकाता के सेंटर से लगबक 10 किलोमीटर तक फैला हुआ है और इसमें लगबक 270 ट्रांव कार शामिल थे जब इन ट्रांव से हर रोज हजारों पैसेंजर सफर करते हो तो उनको City of Joy का Lifeline कहना तो लाजमी है ना कोलकाता के लोगों के दिलों में खास जगा रखती है क्यों कि लोग इने से ट्रांसपोर्ट का जरिया नहीं बलकि अपने हेरिटेज का एक बहुत बड़ा हिस्सा समझते हैं कर इंवर्मेंटल ग्रूप्स ने ट्रांव सर्विसेस के बंध होने का भयानक विरोध किया है उ कि इसकी कल्चरल आइडेंटिटी को भी उतना ही सेलिब्रेट किया गया अगर आपने कभी बंगाली सिनेमा देखा हो या फिर ऐसा कोई भी सिनेमा देखा हो जहां को दिखाया गया है तो आपको हर एक सीन में ट्रांस जरूर दिखेंगे एक ट्राइम था जब ट्रांस डिकलाइन होना और ये डिकलाइन होके जीरो पर आ जाना बोलकाता है ट्रांस की यही डेस्टेनी रही है और इसी की वज़़े से ट्रांब बेज़ा बंध होने की कागार पे हैं अब ट्रांस सर्विसेज अगर बंध होंगी तो लोगों का ध्यान तो खिचेगा ही इसी के लिए कई लोगों और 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 अर्गनाइजेशन ने अदालत में इसके खिलाफ PIL डाली है लोगों को कहना है कि शहर में ट्राफिक जैंस किल सिर्फ ट्रांस थोड़े जम्मेदार हो सकते हैं इसकी बड़ी वज़ाय तो वेहिकल्स का बढ़ता नंबर और पूर इंफ्रस्र ताकि ट्राम्स आज के टाइम वन आप तर इको फ्रेंडली मोट अफ ट्रांसपोटेशन है ज्यादा दर ट्राम रूट्स तो बंध होने वाले हैं पर सरकार का कहना है कि एक सिंगल रूट बस जॉइराइट के लिए चालू रहेगा पर लोगों का कहना है कि सरक एक रूट क भी बतायेगा इफ लाइक दिस कंटेंट प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब दे चैनल जहां चर्चा जारी है घोशाल का गाया हुआ ये गाना अब सिर्फ यादों में रह जाएगा